अधिका स्वागत्र मेरे यूट्यूब चानल पर आज की इस वोडियो में हम जानने वाले हैं कोल इंडिया ने कुछ चेंजिस किये हैं अगर एक एक एक्जेक्यूटिव की मतलब एक्जेक्यूटिव काडर में किसी एंप्लोई की डेथ हो जाती है तो उस जो डिपेंडेंट को जो मिलती है अमांट उसमें कुछ चेंजिस किये हैं उसी के बारे में हम इस वोडियो में डिसकस करने वाले हैं तो यह ओडर 2020 में जाई हुआ है जो Monthly Monetary Compensation है Female Dependent of Executive Carder Employee उसको पोल इंडिया ने इस ओडर में चेंग कर दिया है अब उनको जो Basic मिलेगा वो Even का Basic मिलेगा यह पहले भी Even का Basic मिलता था लेकिन पहले Even का Basic कम था 2017 में यह Salary Revise हुई है Pay Scale Revise हुआ है तो Even का जो Lowest Pay Scale है वो 40,000 है तो अगर किसी Executive Carder Employees की Mine Accidents से या Natural Death या Permanent Disablement हो जाती है तो उसके जो Female Dependent उस Executive की उसको 40,000 Compensation पर मंथली यह मिलेगा पहले यह Even का Compensation 16,400 है जो की Even का Basic था वो मिलता था तो जैसे ही Pay Scale चेंज हुआ को इंडिया ने इस Basic को भी चेंज कर दिया है जो की अगर यह हो गया है 40,000 यह Amount हो गया है और दूसरा Option क्या होता है यहां पर अगर दूसरा Option यानि कि अगर कोई Dependent है उस Executive का और वो अगर Job लेना चाहता है इस Compensation की बजाए यानि अगर किसी को Compensation नहीं चाहिए अगर उसको Job लेनी है तो वो Job क्या मिलेगी कोई भी जो dependent होगा उसको Clerk Training यानि Grade 3 में Job दी जाएगी उस Dependent को Regularize कर दिया जाएगा अगर हम Worker के Case में बात करें यानि कि अगर हम Non-Executive के Case में बात करते हैं तो यह जहां पर Job दी जाती है वो Category 1 में दी जाती है यानि पहले Category 1 में Training रखा जाता है छे माईने के लिए फिर उसी Grade यानि Category 1 में ही उसको Regularize कर दिया जाता है तो यह पर्थ है Executive और Non-Executive के लिए और यह वाली जो चीज़ है यह सिर्फ Executive के लिए Applicable है कि उसके Female Dependent Executive के Female Dependent को Even का Basic मिलता है 40,000 अगर यहां पर Job नहीं लेनी है तो यह दोनो चेंजिस थे जो की Studium मैंने आपको explain किये इसके लागर आपको कुछ और doubt है तो आप वीडियो में comment box में जान सकते हैं Thank you